नमस्कार, दैनिक पंचान के कारिकरम में आपका वोज़ स्वागत है, दैनिक पंचान 11 फरवरी शन दो अजार बाईस संपोर्ण तिथी वार नक्षत त्रियोग करण के हम बात करेंगे, बात करेंगे राहु काल के अशुप शमय की और आविजित मोहुर्थ के शुप शमय की शुक्ल पक्ष के आज दसमी तिथी के साथ सूर्य उदय होंगे, दसमी तिथी दो पहर एक बचकर के त्रेपन मिनट तक रहेगी, उसके पस्चात एक आदसी तिथी होगी, आज का वार है शुक्रवार, मिर्ग शिरा नक्षत्र जोके पूरे दिलवर व्यापत रहेगा, आ मत्यान काल 11 बचकर के 12 मिनट से प्रारम होगा, जोकि 12 बचकर के 35 मिनट तक रहेगा, वहीं बात आविजित के शुम मोर्थ की करें, तो 12 बचकर के 13 मिनट से लेकर के 12 बचकर के 57 मिनट मत्यान काल तक आविजित का शुम मोर्थ होगा, वहीं गुलिक काल का समय आज प्रातर आपकाल आट बशकर के 26 मिनट से प्रारंब होगा जो कि 9 बशकर के 49 मिनट तक रहेगा राहुकाल में किसी भी परकार के शुबकार्यों को करने से बजना चाहिए जबकि आविजित मौर्थ और गुलिक काल में समस्त सुबकार्य के जाते है राहुकाल में किया गया शुबकार्यों बिलंबित होता है उसमें बिगनवादाएं आते हैं जबकि आविजित मौर्थ और गुलिक काल में किये गये शुबकार्यों शीकराती शीकर होते हैं अबिजित मोर्थ में धर्म कर्म, पूजापाट, दानपुण्य के कारे करें और गुलिकाल में यात्रा व्यवसाई नोकरे से सम्भन दित कारे करने चलिए ध्यान दहे आज का शुद्ध अबिजित मोर्थ 12 वजकर के 35 मिनट से लेकरके 12 वजकर के 57 मिनट तक का ही होगा उससे पूर्वर राभू काली अविजित मोर्थ होगा आज जिन दर्सकों का जन्म दिन है आप सभी दर्सकों को जन्म दिन की डेड़ शारी शुब कामनाई परमपिता परमिश्वर आपको यश आईल क्रिप्ति प्रदान करें यही हममंगल कामनाई करते हैं जन्म दिन पर पूजन अवश्च करें जन्म दिन पर क्या गया पूजन वक्रूर ग्रह का दान एक वर्स तक लाब देने का कारे करता है इसलिए जन्म दिन पर पूजन अवश्च करना चाहिए आज का जो दिसासूल है पस्चिम दिसा में यात्रा करने से आज बचिएगा यदि अति जरूरी कार्यक से आपको जाना हो तो दही खाकर के ही पस्चिम दिसा के और यात्रा करें आपका दिन शुब हो, जीवन मंगल में हो, यही यह मंगल कामनाई करते हैं नमस्कार जानकारी अच्छी लगे तो सेर अवस्ट करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना परिए